आप देख रहे हैं सिटी निया निज्ज चैनल हक्की आवाज दूसरी चीज जिन लोगों को बुखार नहीं है सर्फ दर है कि हमको कोरना तो नहीं हो गया है हम टेस्ट कराएं टेस्ट कराने का कोई benefit नहीं है क्योंकि treatment कोरना का अभी भी कोई specific नहीं है सारा treatment सर्फ symptomatic आपकी problems के हिसाब शेही किया जा रहा है इसलिए कोरना के टेस्ट के पीछे मत भागिए जिन लोगों को डर है कि हम कोरना patient के पास गए थे हमको तो नहीं हो गया अगर आपको fever नहीं आ रहा तो आपको कोरना नहीं है अगर आपका टेस्ट भी कोरना का positive आया और आपको कोई symptom नहीं है तो सिर्फ 14 दिन के लिए घर में isolation रहना बहुत जरूरी है जिसे की दूसरों को ना फैले जो लोग घर पे हैं वो लोग hand sanitizer का या फिर hand घर के बने soaps का use करें कैसे use करना है आपको sanitizer ले करके इसको चारों तरफ रखना है इवन साबून से भी ऐसे ही जिससे की कोई भी corner ना बचे अब ये आपका hand sterilize है अगर आप patient को चूना चाह रहे हैं तो या तो sanitizer नहीं तो glove यूज करिए और चूने के बाद या काम खतम होने के बाद वो glove उतार करके fake दिजिए उस glove को पहन करके आप बाहर मत जाएए ले तो infection बाहर आ जाएगा अगर आप infected नहीं है तो social distancing के time या तो कपड़े का या N95 या simple mask यूज करना equally effective है सिर्फ patient से एक मिटर की दूरी बनाई रखिए वो लोग जो infected नहीं है अपनी immunity को boost करना चाहते हैं कि हमको infection ना हो या हो तो हम उससे बच जाएं उसके लिए जो हमारे पास vitamin C की tablets हैं जो एक सुवे और एक शाम ले लेने चाहिए कुछ multi vitamin की गोलिया आती है विकसूल या multi vitamin supradine कोई भी गोली एक जैसा ही काम करती है दिन में एक लेना इनफ होता है कैल्शियम या vitamin D3 ने भी effect दिखाया है इसलिए ये भी दिन में एक बार लेनी है vitamin D के 60K के capsules आते हैं तीन दिन लेकर के बंद कर दीजे वो लोग जो बुजूर्ग लोग खाना नी खा पारे भूक नी लगरी उन लोगों के लिए ORS solution या घर का बना नीबू पानी इनफ होता है जिसमें नमक और चीनी दोनों होनी चाहिए यहां तक मैंने बात करी वो लोग जिनको कोई infection नहीं है या fever नहीं आ रहा है मैंने फिर बताया fever नहीं है तो corona नहीं है क्योंकि 97% को पहला symptom ही fever आता है अगर आपको fever आ रहा है तो थर्मामेटर से चेक करिए पैनिक मत करिए अगर fever आ रहा है तो आप पैरस्तमॉल की बनी टाबलेट आपको आराम से मिल जाएगी 500 या 600 में ये morning, afternoon और evening पैरस्तमॉल की गोली से शरीर के दर्द, कमजोरी, सिर का दर्द, गले का दर्द या fever दोनों उतर जाते हैं अगर इस गोली को तीन बार लेने से fever नहीं उतर रहा तो आप कपड़े से बॉड़ी को विगा लीजे और पंका चला दीजे जैसी पानी सुखेगा आपका temperature उतर जाएगा बच्चों को भी आप यही दे सकते हो बस पैरस्तमॉल की dose वेट के साब से आदि कर दीजे अब इसके लाबा कुछ लोगों को सास फूल नहीं शुरू हो जाती है कुछ लोगों को डर की वजय से कुछ लोगों को भीमारी की वज़े से अगर ओस फूल नर की वज़े से है तो आप ये pulse oxymetor फ्रीग लाएए जो कि मार्किट में अराम से मिल जा रहा है 500 से 1000 रुपे के बीच में या फिर Amazon इस साइट पे भी मिल जाता है इसको उगली पे लगाने से आपको आपकी oxygen कितनी है यह बता देता है अगर आपकी oxygen नॉर्मल लोगों की 90 से उपर रहनी चाहिए अगर यह oxygen 90 से उपर है तो यह जो भी आपको हो रहा है वो डर की वज़े से है और जितना मैं है treatment अभी तक बताया multi vitamin, social distancing या hand wash is enough बट अगर आपकी oxygen कम हो रही है या सास चड़ रही है या खासी आ रही है तो आपको दो टैबलेट्स एक तो derifilin की गोली या म्यूसिनेक से भी सास चड़ना कम हो जाता है जिन लोगों को खासी हो रही है कोई सीरप अच्छा और बुरा नहीं होता जो लोग सीरप मार्केट से खरी सकते हैं पाच एमेल सुबे दुपैर शाम लीजे जो लोग नहीं ले सकते हैं जिनजर का जूस कंसेंट्रिटेड जिनजर के जूस में हनी मिला के लीजे ये भी होम रेमीडी है खासी के सीरप के जैसा काम करता है सब सीरप एक ही जैसे काम करते हैं सिरफ एक धकन सुबे दुपैर शाम लेना है यहां तक तो सिर्फ उन बालोगों की बात है जो लोग घर में सिम्टमेटिक ट्रीटमेट कर रहे हैं किसी वज़े से आपका बुखार उतर ने रहा बहुत बढ़ गया इतने सब केर से नहीं ठीक हो रहा तो अब मेडिकल फैसिलिटी आ जाती है जिसमें कुछ गोलिया और कुछ इंजेशन मैं समझा रहा हूँ जो गोलिया है दो एंटिबाइटिक्स एजीतरो मैसीन सिर्फ पांच गोलिया आपको कंटीनू नहीं करनी रोज एक लेनी है पांच दिन लेके बंद कर देनी है एजीत्रोमाइसिंग या डॉक्सी साइकलिंग यही दो एंटिबाइटिक्स हैं जो इस वाइरस के खिलाफ कुछ तो काम करके रिजल्ट दिखा रहे हैं और हम लोग इनको दे रहे हैं डॉक्सी साइकलिंग के वोली सुबह शाम एक पत्ता लेके बंग कर देना है अगर इन सबसे भी ठीक नहीं हो रहा और आपके पास मेडिकल फैसिलिटी है तो आप मेडिकल फैसिलिटी में जाएए अगर ऑक्सीजन 90 से कम है तो अक्सीजन का सिलेंडर का इंतिजाम करिए नहीं तो अपने हॉस्पिटल पास में दिखाईए किसी वज़े से आपको हॉस्पिटल नहीं मिल रहा तो दो और ड्रग्स है एक तो ब्लड थीनर इनॉकसा पैरिंग ऐसा माना गया है कि कोरना के टाइम में बोडी में क्लॉट्स बन जाते हैं और हाट का ब्रेन का स्ट्रोक और सब जगा के ओर्गन्स फेल करने लगते हैं ऐसे में ये ब्लड थीनर का इंजेक्शन सुबह और शाम 40 mg का अगर 3 दिन लगा लिया जाए तो ये इनसे बचाता है प्रटेक्ट करता है मैं फिर कह दूँ ये मेडिकल गाइडन्स में ही करना है अगर किसी वज़े से ये इंजेक्शन नहीं अवलेबल है तो गोली भी आती है पिक्सा बैंक की जो 2.5 mg सुबह शाम ली जा सकती है ये सब चीजें पास दिन के लिए करनी है कुछ रिजर्च में स्टिरोइट का रोल बताया गया है ये 10 रुपे का स्टिरोइड है डेक्सा मेते सोन अस्तबा के लोगों को दिया जाता है इमर्जेंसी अलाफेलक्सिस में लिया जाता है ये भी कोर्णा में आजकल दिया जा और किसी वज़े से जो वेंटिलेटर पर जाना है वेंटिलेटर पर जाने से बचने के लिए ये इंजेक्शन्स लगाए तो बच जाता है एक कलेस्ट्रॉल की गोली अट्रोइस्टेटिन 10-20 में अबनी गोली भी काम करती है कोर्णा में ऐसा देखा गया है बड़ी सेफ सि जूट देने से पेशन की कंडिशन खराब हो रही है इसलिए सिर्फ पानी के ओपर मत जाई है कोशिश करिए इसको अवाइट करने का तो मैं फिर वापस आऊंगा हम लोग जो इंफेक्टेड नहीं है वो सरफ हैंड सैनिटाइजर डिस्टेंसिंग और मास का यूज करेंग इसमें ब्लड की जरूरत नहीं होती इसमें इंफेक्शन होने का डर नहीं होता सिर्फ आप उगली अपनी साबून से दो के यूज करिए जिससे दूसरे आपनी को इंफेक्ट ना हो इसके अलावा घर में पारसितमॉल, डेरिफलीन, मॉल्टी लूकास्ट, म्यूसीनेट ट मिले तो एक इंजेक्शन एंफेक्शन और एक इंजेक्शन डेकाडरान, यही इस वकत हमारे पास बेसिक केर अवेलेबल है, मेक शोर कि यह सब के पास इंफरमेशन चली जाए, आप अपनी डिसीज की सिवेरिटी के हिसाब से इसमें से ड्रक्स लेंगे, लेफ्ट साइड स से राइड साइड बास सिवेरिटी बढ़ती चली जाएगी, जो लोग हॉस्पिटल जा सकते हैं, वो हॉस्पिटल में रहिए, जिन लोगों की ऑक्सीजन कम है, वो घर में अक्सीजन इंतिजाम करके भी यह ट्रीटमेट शूरू कर सकते हैं, और मुझे उमीद है, विदिन वान मन्थ, वी और वी और हैपी और फाइड, थैंक यू, मैं दोटर संजीव कुमार संशाइन होस्पितल से बोल रहा हूँ,